महाभारत का महायुद्ध 18 दिनों तक चला। इस युद्ध में सत्रहवें दिन कौरवों के सेनापति कर्ण को वीरगति प्राप्त हुई, जब अर्जुन ने निहत्थे कर्ण पर दिव्यास्त्र का प्रयोग कर दिया था। अर्जुन के दिव्यास्त्र से कर्ण की मृत्यु हो गई, लेकिन यह पूरा सत्य नहीं है। दरअसल इसके पीछे सात ऐसे कारण हैं जो नहीं होते तो कर्ण का अर्जुन के हाथों मरना असंभव होता। आइए जानते हैं वे कौन से सात कारण हैं जिसके कारण कर्ण की मृत्यु हुई। पहला कारण, गुरु परशुराम जी ने दिया था श्राप। गुरु परशुराम जी ने कर्ण को श्राप दे दिया कि तुम मेरी दी हुई शिक्षा उस समय भूल जाओगे जब तुम्हें इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी। श्राप का कारण था कि कर्ण ने क्षत्रियों के समान साहस का परिचय दिया था, जिससे गुरु परशुराम जी क्रोधित हो गए, क्योंकि उन्होंने क्षत्रियों को ज्ञान ना देने की प्रतिज्ञा ली हुई थी। और सत्य भी यही था कि कर्ण एक क्षत्रिय थे और वास्तविकता का बोध नहीं होने की वजह से खुद को सूतपुत्र बताया था। दूसरा कारण, एक ब्राह्मण का श्राप। कर्ण की मृत्यु के पीछे दूसरा कारण एक ब्राह्मण का श्राप था। एक बार कर्ण अपने रथ से जा रहे थे। तेज रफ्तार रथ के नीचे एक गाय की बछिया आ गई, जिससे उसकी मृत्यु हो गई। ब्राह्मण ने क्रोध में आकर कर्ण को श्राप दे दिया कि जिस रथ पर चढ़कर अहंकार में तुमने गाय के बछिया का वध किया है, उसी प्रकार निर्णायक युद्ध में तुम्हारे रथ का पहिया धरती निगल जाएगी और तुम मृत्यु को प्राप्त होगे। महाभारत के युद्ध में कर्ण के रथ का पहिया धरती में धंस गया और इसे निकालते समय अर्जुन ने दिव्यास्त्र का प्रयोग कर दिया। इस समय कर्ण परशुराम जी के शाप के कारण ब्रह्मास्त्र का प्रयोग नहीं कर पाए और मृत्यु को प्राप्त हो गए। अब बारी आती है तीसरे कारण की, दिव्यास्त्र का घटोत्कच पर प्रयोग। कर्ण को देवराज इंद्र से दिव्यास्त्र प्राप्त हुआ था, जिसे कर्ण ने अर्जुन को मारने के लिए रख रखा था, लेकिन shrikrishna जी की युक्ति की वजह से घटोत्कच को कौरव सेना पर आक्रमण के लिए भेजा गया। उसके आतंक से परेशान होकर कर्ण को घटोत्कच पर दिव्यास्त्र का प्रयोग करना पड़ा। अब आते हैं अगले कारण की तरफ, जिसकी वजह से कर्ण की मृत्यु हुई। shrikrishna जी ने दिया था अर्जुन का साथ।
जिसके साथ स्वयं श्रीकृष्ण होते हैं, उसे भला कौन हरा सकता है। दुर्योधन ने युद्ध के लिए श्रीकृष्ण की नारायणी सेना मांग ली थी, जबकि अर्जुन ने श्रीकृष्ण को मांग लिया। ये एक सबसे बड़ा कारण भी है उसके अंत का। कुंती को कर्ण द्वारा दिया वचन, भावुकता भी कर्ण की मृत्यु की वजह बनी। दरअसल महाभारत युद्ध में जब कर्ण सेनापति बने, तब कुंती ने कर्ण के सामने उसकी सच्चाई जाहिर कर दी और बताया कि पांडव तुम्हारे भाई हैं। इस बात से कर्ण के अंदर पांडवों के प्रति भावुकता उत्पन्न हो गई और यही भावुकता युद्ध के दौरान उनके लिए घातक बन गई। महादानी होना भी पड़ा मृत्यु का कारण। अर्जुन के हाथों कर्ण के मारे जाने की तीसरी वजह कर्ण का महादानी होना था। कर्ण हर दिन सूर्यदेव की पूजा करता था और उस समय जो भी कर्ण से दान मांगता था उसे कर्ण दान दे देते थे। महाभारत युद्ध में अर्जुन की रक्षा के लिए देवराज इंद्र ने कर्ण से भगवान सूर्य से प्राप्त कवच और कुंडल दान में मांग लिए। दिव्य कवच और कुंडल कर्ण दान नहीं करते तो उन पर किसी दिव्यास्त्र का प्रभाव नहीं होता और वे जीवित रहते। ये भी एक सबसे बड़ा कारण है कर्ण की मृत्यु का। अन्याय का सहयोग। कहा जाता है कि जब कोई व्यक्ति अपना अधिकार पाने और शोषण के विरुद्ध युद्ध लड़ता है तो उस युद्ध को न्याय युद्ध के नाम से जाना जाता है। अन्याय कभी भी जीत नहीं सकता। कर्ण ने कौरवों का साथ दिया, जो उसका सबसे बड़ा अपराध बन गया। कर्ण की मृत्यु अर्जुन के हाथों होने की एक अन्य बड़ी वजह यह भी थी कि कर्ण दुर्योधन का साथ दे रहे थे, जो अधर्म कर रहा था। अधर्म का साथ देने की वजह से कर्ण को अपने जीवन से हाथ धोना पड़ा।
कर्ण की मृत्यु कैसे होगी या कैसे हो सकती है, इस बात की जानकारी केवल भगवान श्रीकृष्ण को ही थी। तो दोस्तों, ये थी महाभारत की सात ऐसी घटनाएं या श्राप जो महारथी कर्ण की मृत्यु का कारण बने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें, साथ ही शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी वीडियो को देख सकें और हम आगे बढ़ सकें। तो दोस्तों, हर हर महादेव, जय श्री राम।